नमस्कार। नाटू नाटू, अभी चारों तरफ नाटू नाटू गाने की धूम है। राजा मौली की मूवी आर आर के नाटू नाटू गाने ने ऑस्कर अवार्ड जीत लिया। भारत की पहली ऐसी हिंदी फिल्म है जिसने ऑस्कर अवार्ड जीता। लेकिन इस गाने के पीछे कोरियोग्राफर प्रेम रक्षित के बारे में आपने नहीं जाना होगा। प्रेम रक्षित का जीवन बहुत ही बड़ा संघर्षों भरा रहा है। इन्होंने जीवन में ऐसे दिन देखे हैं, बहुत ही गरीबी के दिन देखे हैं, लेकिन अपने सपने, अपने जुनून को मरने नहीं दिया। जीवन में कुछ करने की तमन्ना थी प्रेम रक्षित के, और आज वो दिन आया कि प्रेम रक्षित ने पूरी दुनिया को बता दिया कि कोई भी इंसान चाहे जीरो लेवल पे क्यों नहीं हो, वो भी ऊपर उठ सकता है, वो भी सपने देख सकता है और वो भी कुछ कर सकता है, अगर मन में जोश, जुनून और कुछ करने का जज्बा हो तो। प्रेम रक्षित की स्टोरी में भी आपको बताऊंगा, आप इमोशनली रूप से झकझोर जाओगे। आप देखोगे कि क्या इनके संघर्षों के दिन थे। प्रेम रक्षित कहते हैं कि इनके पापा एक हीरा कंपनी में कैशियर थे, आठ सौ रुपये की पगार थी। इनके परिवार बड़ा मुश्किल से इनका परिवार चलता था। प्रेम रक्षित कहते थे कि रात को कपड़े धोते थे और सुबह वही कपड़े पहनते थे। जैसे तैसे इन्होंने टेंथ पास की और एक टेलर की शॉप पर टेलरिंग करना शुरू किया। थोड़े दिनों बाद वो घर पे आए तो उनका भाई पेट से दर्द से कह रहा था। तो उन्होंने माँ से पूछा कि छोटे भाई को क्या हुआ? इनका छोटा भाई न बोल सकता था न सुन सकता था। तो माँ ने कहा कि यह दो दिन से भूखा है, इसने रोटी नहीं खाई। तो प्रेम रक्षित ने अपने माँ की कुमकुम की डिब्बी जो चांदी की थी उसको मार्केट में बेच के आए और बीस रुपए आए उस डिब्बी के और चावल खरीद के लेके आए। पूरे परिवार ने चावल खाए पकाकर। यह दिन थे, प्रेम रक्षित कहते हैं कि गरीबी के कैसे दिन थे मेरे। फिर एक बार इनको सुसाइड करने का भी ख्याल आया। किसी की साइकिल लेकर गए कि आज मुझे जाना है और मरना है, नहीं जीना है, ऐसी गरीबी में मुझे नहीं जीना है। लेकिन फिर वापस ख्याल आया कि यार ये साइकिल तो मैं किसी की लेके आया हूं, ये साइकिल तो दूसरों को देके आनी पड़ेगी, फिर मरना पड़ेगा। वो साइकिल देखने जाते हैं वापस, तो एक शख्स मिलता और कहता है कि तुम मेरे यहां एक्स्ट्रा डांसर के रूप में काम करोगे। वहां से प्रेम रक्षित की जीवन का टर्न लेता है और प्रेम रक्षित डांस के रूप में काम कर लेते हैं और धीरे धीरे बच्चों को डांस सिखाते हैं, डांस क्लासेस शुरू करते हैं। दस साल तक बच्चों को डांस क्लासेस सिखाते रहे। और एक मोड़ ऐसा भी आया जब वो राजा मौली आर आर के डायरेक्टर और म्यूजिक कंपोजर आर आर के एम एम कीरवानी के बच्चों को डांस सिखाते थे।
राजा मौली ने ही प्रेम रक्षित को उनकी फिल्म छत्रपति के लिए उनको कोरियोग्राफर नियुक्त किया था और यहां से इनकी किस्मत चमकी और फिर इन्होंने आर आर के गाने नाटू नाटू के लिए इन्होंने कोरियोग्राफी की। 110 हुक स्टेप्स तैयार किए, 19 दिन में गाना तैयार हुआ और आज यह गाना पूरे विश्व में डंका बजा रहा है। नाटू नाटू ने ऑस्कर अवार्ड जीत लिया। चारों तरफ राजा मौली आर आर के साथ में प्रेम रक्षित का नाम भी चमक रहा है। तो प्रेम रक्षित कहते हैं कि जीवन में कितनी मुश्किलें आए, कितने संघर्ष आए, लेकिन अपने जोश जुनून और अपने सपने को मरने मत देना। अगर कहीं ना कहीं कोने में आपका सपना जिंदा है ना, तो आप कुछ कुछ कर सकते हो। जिस दिन आपका सपना मर गया, जिस दिन आपका जोश जुनून मर गया, उस दिन आप कुछ नहीं कर पाओगे। कुछ करने की तमन्ना तो आपके मन में होनी चाहिए। प्रेम रक्षित कहते हैं कि जब हम गरीबी में जीते थे तो हमें पता चला कि पैसे की कीमत क्या होती है, 20 रुपए की कीमत क्या होती है। इसलिए इनका एक ही फंडा है कि मेहनत करते रहो, जोश जुनून और ईमानदारी के साथ मेहनत करते रहो। भगवान आपको कहीं ना कहीं देखता है, भगवान आपको कहीं ना कहीं मौका जरूर देता है। ये प्रेम रक्षित कहते हैं। तो प्रेम रक्षित की संघर्ष भरी जीवन से अपन यही सीख सकते हैं, जीवन में कभी भी अपने सपने को मरने मत देना, चाहे आप किसी भी कंडीशन में हो, मेहनत के साथ काम करते रहना, जोश जुनून के साथ काम करते रहना, एक दिन भगवान भी आपका साथ अवश्य देगा।